दोस्तों, bihar में टैलेंट की कोई कमी नहीं है। आप किसी भी फील्ड में चले जाइए, चाहे मनोरंजन का हो, चाहे चिकित्सा को लेकर हो, चाहे नेतागिरी को लेकर हो, चाहे एक्टिंग की बात कर लो, कुछ भी क्षेत्र में आप बात कर लो, छोटे-छोटे बच्चों से लेकर बड़े लोग टैलेंट के मामले में, बोलने के मामले में, हर मामले में आगे नजर आते हैं। सबसे बड़ी बात, bihar से ऐसे ऐसे टैलेंट इस देश में निकलकर सामने आए हैं जिसके बारे में जितनी बात की जाए उतना कम है। लेकिन सबसे बड़ी बात bihar में यह है कि bihar में नेताओं ने bihar को कचरा कर दिया है। bihar में बहुत से टैलेंट ऐसे भी हैं जो बाहर निकलकर नहीं आ पाते हैं। अभी आप पिछले कुछ दिनों से देख रहे होंगे कि सोनू नाम का लड़का है जो सिर्फ इतना चाहता है कि उसकी पढ़ाई का खर्च निकल जाए, वो आईएएस बनना चाहता है। अब दुनिया भर के नेता वहां पर पहुंच रहे हैं, न्यूज वाले पहुंच रहे हैं, उसका इंटरव्यू ले रहे हैं और सब कोई व्यूज कमा रहा है, उसके नाम पर फुटेज ले रहा है, लेकिन अभी तक पंद्रह दिनों में उसे कोई मदद नहीं मिली है। तो आप सोच लीजिए कि चीजों को कितना सीरियसली लिया जाता है। जब तक आसमान की ऊंचाइयों पर कुछ चल रहा है उसके बारे में बात की जाती है, फिर उसके बाद सब कुछ ठंडे बस्ते में चला जाता है। तो ऐसी ही एक कहानी है sushant singh rajput से रिलेटेड। sushant singh rajput की जब मौत हुई थी तब bihar सरकार ने उस वक्त और वहां के अपोजिशन वालों ने भी ये मांग की थी कि sushant singh rajput के नाम से bihar में एक फिल्मcity बनाई जाएगी, ये दुनिया की सबसे अत्याधुनिक फिल्मcity होगी, यहां पर सारी सुविधाएं होगी, सारी फैसिलिटीज होगी, किसी को बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी, bihar में जितना भी टैलेंट है सब कुछ यहीं पर मिल जाएगा, bihar अपने आप में बुलंदियों पर होगा। अब इलेक्शन हो गया, सब कुछ काम खत्म हो गया, तो sushant singh rajput का वहां पर नाम भी धीरे धीरे ठंडा पड़ गया। एक दो जगह पर सुशांत के नाम का खंबा वगैरह गाड़ कर बोर्ड लगा दिया और इलेक्शन वगैरह में उसका बेनिफिट ले लिया। लेकिन अब खबर ये मिल रही है कि bihar के राजगिरी में, bihar का राजगीर है, उसमें नीमा गांव है, वहां पर बीस एकड़ की जमीन ली गई है और वहां पर बहुत बड़ा एक सौ बयालीस करोड़ रुपए के खर्च वाला फिल्मcity बनाने की बात चल रही है। और अभी तक ये, अब इस मुद्दे पर चर्चा चल रही है कि क्या इसे sushant singh rajput के नाम पर रखा जाएगा या नहीं रखा जाएगा या फिर किसी और के नाम पर रखा जाएगा, क्योंकि अब तो sushant singh rajput को लेकर जितना भी बेनिफिट उठाना था नेताओं को वो सब उठाया जा चुका है। अब sushant singh rajput वो धधकता हुआ प्रज्वलित मुद्दा नहीं है कि sushant singh rajput के ऊपर वोट मिलेगा। जब sushant singh rajput की मौत हुई थी तो जितना बेनिफिट मिलना था सभी ने ले लिया। अब इस पर डिस्कशन किया जा रहा है कि sushant singh rajput के ऊपर फिल्मcity का नाम रखा जाए कि नहीं रखा जाए। तो ये है हमारे देश के नेताओं का दोगलापन, जो मौका देखते हैं और किसी की मौत पर फायदा उठाने से पीछे नहीं हटते हैं। आज ये decide किया जा रहा है, अरे भाई पहले ही ये चीज पर मोहर लग जानी चाहिए कि अगर सुशांत के नाम पर सोचा है तो सुशांत के नाम पर ही होना चाहिए, इसमें इतना विचार विमर्श करने की क्या आवश्यकता है भाई। तो ये है नेताओं का। अब देखते हैं कि सुशांत के नाम पर वोटिंग वगैरह में तो फ़ायदा ले लिया, क्या सुशांत के नाम पर Filmcity बनाई जाती है कि नहीं बनाई जाती है? और अगर नहीं बनाई जाती है तो ये अपने आप में bihar के नेताओं के लिए शर्म से चुल्लू भर पानी में भी डूब मरने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी।